ट्विटर पर बहुत टाइम से तीन साल से भी जादे समय से भी सुशान सिंग राजपुत का मुद्दा ट्रेंड होता है फिर डाउन हो जाता है फिर वापिस ट्रेंड होता है तो ओन एन ओफ होते रह रहा है कि जैसे कि लोग कहीं न कहीं अभी तक सैटिस्फाइड नहीं है उनको चाहिए कि इस पर जस्टिस मिले और आपने तो लिटरली लाइक जब मैंने आपका वर्क पड़ा तो आपने स्पीर हेड किया था कैम्पेइन को लेगा आपने जितना हो सके इन्फॉर्मेशन अवेरनेस फैलाया उस मुद्दे के बारे में प्रश्ण खड़े किये ठ ताकि यह केस आगे बढ़े तो मेरे कुछ सवाल है आप से सबसे पहले तो यह है कि आपको ऐसा क्यूं लगता है कि वह फाउल प्ले है विकेस ओवर अगर आप देखोगे तो लोग तो यहीं बोल रहे हैं कि यार ऐसा कुछ नहीं था वह वाकई में एक सुईसाइडी था त कोई का समय था वहाद में ही सुचे काम की कमी है पैसे करियर डूब रहे है तो मेरे चाल से अगर आप न्यूस पढ़ेंगे तो जिससमें इंसरेंट हुआ था उस समय शुषांद का बैंक बैलन्स करोड़ों में था नॉट इंक करोड़ों में था नॉट नॉड़ पांच कर चीजे थी तो अगर ऐसा चीज हुआ है तो मैंने एक जो जो आप बोलते ने ट्वीटर बावाज वो सारे कौमल लों के आवाज है उनको लगता कि फॉल प्ले है और फॉल प्ले जिसके टेन्यूर में हुआ उस टेन्यूर में पालगर में साधूओ की हत्या हुई बहुत ल उस से में कोवीड का समय था वोई वहिकल मिलता नहीं था तो एज अ इंडिविजूल हमारे स्टेट की पुलिस है हमको लगा तो हमने किसे को मदद किया और मैं करता भी रहूंगा आगे की तो नमें कोई गलती नहीं उसमें लेकिन उसके साथ क्या हुआ है यह पुरे देश को जानने का हक है और वही लोग उसके फैंस बहुत सारे लोग अभी और जब तक उसके जस्टिस नहीं मिलता है अगर फाउल प्ले है तो बात हकी है नहीं बात जस्टिस की है क्योंकि फाउल प्ले है अगर तो तो एक्च्वल में इस पूरी चीज को बहार आना चाहिए अगर मैं अगर मैं बोलू तो कोई ऐसा रीजन नहीं दिखता कोई आदमी ऐसा स्टिप ले ले तो आत्मी ही सोचेगा कि फाउल प्ले है तो उस चीज को जानना तो और जहां तक शोशल मेडिया न्यूज ओन और आफ या आता है बट जिसकी कोछ ऐसे इविदेंस मिले जिस लोग रहते बहुत अमीर है लेकिन उनमें एक डिप्रेशन के प्रॉब्लम होती है तो उसके वजे से भी तो चेस्टर बैंनिंग्टन हो गया जो लिंगर पार का वो था सांट गार्डन या जो दूसरा बैंद था जो दूसरा बैंद था फ्रेंट ही था वो उसने भी ट्रि इतने अच्छे से च्होरे और MSD मुवी दे रहा है तो दूसरे को मोटिवेट कर रहा है वो एक दिन में तो डिप्रेशन में और इसा नहीं को उसके अगे मुवी आपको मैं बता दू ओू ऑन दर रिकॉर्ड आप मुडली कांथ पेटकर जिनके ओड़ चंदू चैंपियन म मुडली कांथ पेटकर जी इस बहुत क्रूशल इंफरमेशन यह पर याजाती है कि पहले हमें आपर ढूंड़ना है सुषांत के बहुत क्लोज़स फ्रेंज कौन थे आइंग कोई मेडिकल हिस्टी का वहा है था कि that he was on medication right इसो न्यूज आई थी depression की medication में he was या फिर दूसरे चीज आजाती है कि हमारे पर कितने accounts है actual में reliable accounts of people जो से actual में last 60 days में close friends थे और अपना मूँ खोला और बताया कि actual में okay तुम्हारा first hand account क्या था तुम्हें क्या दिख रहा था इस इंसां के जिंदगी में how they were were they talking about problems were they kind of distanced from everything क्या उनकी काम में रुची बहुत जाता थी क्या वो motivated थे अगर इंसान behaviorally भी बहुत motivated है काम में रुची है active है तो वो डिप्रेशन के सिंटम्स के थोड़े सो तुम opposite जा रहे हो तो यह सब चीज आपको देखनी पड़ेंगी नो पर्सनल हेल्थ किसाब से कैसे आन्मी बहेव कर रहा था कैसे जी रहा था क्या बाते करता था जिनको पड़ चंदू चैंपन बनी है पले शुषांत उस मुव तो लो होता है त्रू वो दुनिया वो एस्ट्रो फिजिक्स आप उसके जब देखते थे जो इस्पेसिलिट चीजे न उसके फिफ्टी ड्रीम्स थे तो ऐसा आप में तो कोई बनाता नहीं तो ऐसा कॉमन मैन मुझे जहां लगता है कि जैसे सब को जानने कहां कहें मुझे जानने कहके और वो हमारे स्टेट का मुद्दा था उसके लिए मैं बढ़ चड़के जितना कर सकता तो और आगे भी मुझे लगता है यह नहीं कोई और मुझे लगता है कोई कमजोर पर रहा है मैं जरूर आगे आओंगा उनको मदद करने के लिए इसलिए कि अगर उसको न लगा रहे हैं और जो थेओरी से जो भी प्रूब नहीं हुई है बहुत लोग इसको बोलते हैं तुमको किसने पता है लेटर लिखा किसे ने तुमको सरकार ने का गज़ दिया है एजनसी जाच कर रही है कि कौमन में नहीं बोलेगा कि जो वेल टूडू है डिप्रेशन की सब्सक्राइब कितना टाइम हो गया रहे इस चीज को हुए वे बात करेंगा यह इतना हाइप्रोफाइल केस है और इस पे इतना प्रेशर बन रहा है सालों से तो भी लाइक इसका जो कंक्लूजन है वो सामने क्यों नहीं आ रहा है कि आपको लगता है कि हाँ पर कुछ प्र ऑल थे सब्सक्राइब रहाँ थे सब्सक्राइब यह लूक्ट अंदिय् bạn करैब डिद रहा है पेल्स लुच किसी को फसाद अनुम मुश कानल है फिलों कि Double Un कि इंडारेक्ट किसी का हाथ नियुक्त हो सकता है और चीज की एजनसी पता कर रही हो यह चीज मैं फिर बता रहा हूं की इंजस्टिस टूर मिलब जो गिल्टी नहीं है आप उसको फसादो तो एक इंजस्टिस सिस्टम लेकिन अगर किसी ने किया है आप उसको चोर रहो वह तो मैं तो यहीं चाहता हूं कि शुषान सिंग रातपूर को निया मिले उसको जस्टिस मिले दुनिया को पता चलना चाहिए सिफ भारत वास्यों के नहीं उसके फैन पूरे वर्ल्ड में कि उसके साथ क्या हुआ था एजनसी आए क्रैक करें बताए कि बहुत मुश्किल था क्रैक किया है और उनको यह चीज मिला और यह चीज अभी एजनसी के पास सिस्में में अगर कोई चीज टिका टिपनी करूं तो लगया कि तो जो चीज है एजनसी बहुत लेट से आई थी बहुत दिनों के बाद और एंटरी होती बहुत एविदेन्स हो सकता है कि जो करने व से देखने का कि इंसान के करियर ग्रोथ क्या था मेडिकेशन के परस्पेक्टिफ से फिजिलोजिकली इंसान का क्या चल रहा था क्या-क्या चीजें ही वस टेकिंग हमें नहीं पता रेक्रिशनल ड्रक्स भी थे इंवाल्ड रमेंबर वो स्रोडी ती तो एक वो पोर्शन हो आँ वो एसपेक्ट हमें पता नहीं सब चीज बारें आटीज मुझे नहीं पता है तनी घनिश्टिया जैसे CBI को पता होगा दूसरा आता है तुमारा मेडिकेशन ठीका अगर तुम डिप्रेस्ट की मेडिकेशन में हो कुछ डिप्रेस्टिंग मेडिकेशन के किसी इंसान इहां पर खराब और करें हम यहां सरा टोनिन रिलेटट जो तुमारा जितना भी ट्रीटमेंट होता उसकी बात कररें परस्पूर्ण और तो महीं देखना या सरे तोनिन वालोग यह एक्गर्मेंचल ड्रग ले रहे थ的話 पिशेका की विए हैं इसका 50 परसंट के सफी एफिस बेस्ट थेरपी जो गई वो बहुत बढ़िया काम करती है और एक और बढ़िया एसपेक्ट आ जाता है क्या ये कोई थेरपी ले रहा था इस चीज के लिए या फिर सिर्फ medicated treatment चला था जो कि actual में half treatment हो गया किसी भी disorder या even तुमारे mental health problem चला नहीं कर तुम्हें depression diagnosed हुए हो तुम तो तुमारी therapy side में चलती है medication के क्योंकि medication में also बहुत भेंकर addictive properties होती है तो medications का भी ऐसे नहीं चलती है तुम जिंदिगी भार अप medicated medicated होगे तुम फिर addict हो जाओगे अब तुम उसका फिर abuse करने लग जाओगे अगर anxiety disorder है depression है तो सबसे जाधा efficient treatments क्या है तो वो हमेशा चीजे दो तीन perspective से कही आती है the point is कि अगर सुशान्त जैसा इंसान जो कि मैं कह रहा हूँ दुनिया के सबसे best क्योंकि तुम बात करें 0.01% लोगों की 0.1 भी नहीं सबसे top echelon दुनिया के जो सबसे वो हो गए उसमें बिलॉंग करता था ये इंसा तो मैं नहीं मान सकता कि ये जिस psychiatrist ये जिस doctor से बात जा रहा था उनको इससा बाते पता नहीं होंगी जो मैं बाते अभी कर रहा हूँ कि भाई therapy 100% आग को medication के साथ देनी चाहिए medication भी long term नहीं होती कि इंसान lifetime है तो पहला तो ये हो गया तो ये aspect completely different होगा जिसको तुम लोग को investigate रहना पड़ेगा third आगया तुमारे qualitative interviews with evidence कि ये नहीं को इंसान फालतू की story exaggerate कर रहा हो but actual sources last 60 से 120 days में जो इंसान की करीब से उनका account क्या था subjective account interpretive account होते हैं क्योंकि वो but उसमें भी काफी data होता है credible इंसान की खुद की जो उसको लगता था जो कह रहा है उसमें जो देखा उसमें भी बहुत credibility है तो लोग क्या कह रहे थे फिर चौता perspective हो गया भाई तुम देखते हो situation को पूरा outer perspective से इस इंसान की universe में what constitutes this person चल कह रहा था you look at it like completely objectively की like सारे points से देखते हैं कहाँ पर क्या था होता क्या है इंसान बहुत हद तक जो करता है उसे कहते है inductive reasoning inductive reasoning में problem यह होती है हम पहले hypothesis form कर लेते हैं और फिर हम पूरी-पूरी research जो करते हैं investigation करते हैं hypothesis को kind of prove करने के ले करते हैं inductive reasoning में problem में हो जाती है तो inductive reasoning में मैंने hypothesis prove कर ली कि यह foul play ही था तो automatically हो सकता है मैं एक subjective bias ले आऊं कि मैं सिर्फ उसी evidence को ही देख रहा हूँ जो मेरे hypothesis को prove करना चाह रहा है और मैं बहुत हद तक realize भी नहीं कर रहा हूँ वो inductive ही होती है आप start करते हैं आप उस hypothesis को confirm करने के ले जाते हो तो यह भी बहुत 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 चीज है कि आपको inductive reasoning से थोड़ सा हटना है आपको completely blank होना है clean slate और फिर सारे data भेक देना चाहिए data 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 जितना ज़्यादा data भेकते चले जाओ और फिर data को arrange करो basically analysis यही होता है बट मुझे लगता है कि agency reply देती है लोगों के RTI का articles का हम लोग investigation कर रहे है तो generally investigation कर रहे हो और ऐसा result दे जिससे evidence के साथ satisfy हो सके शुषांत के fan और देश वासी की भाई जो agency बोल रही हो सही है evidence की basis पे सो आप अभी कुछ जिसे जो internal चीजे है वो रिवील नहीं करना चाहेंगे जो आपने अपने रिसर्च में गारा को रिसर्च निहीं हम तो ही बोल थे मेरा रिसर्च ही है जो एक रिसर्च ही है तो एस इस हसाब से दूनिया में जितने भी एक social economic status से लोग हो गए उनको mental health problems होने नहीं चाहिए वो कभी depression हो ऐसा कोई कोई वो नहीं है mental health problems वो touch करते हैं हर एक इंसान को without तुम्हें कितना कवच लगा लो पैसे का, तुम्हें touch करेंगे but they are very circumstantial as well हो सकते circumstances पर बेस्ट हो there could be situational as well, situations पर बेस्ट हो तुम्हारे बच्पन में childhood adverse events थे शायर तुम्हारे ट्रॉमा से आई हो childhood तुम्हारे मातापता चाहिए कितने करोड़वती घर से हो मातापता ने कपी तुम्हें abandon कर दिया, प्यार नहीं किया पत्तमी से बात करी, मातापता आपस में जगड़ थे इतने factor से कोई हद नहीं है, तुम्हारे बुलिंग होई है, छोटे में जिसने तुमको हमेशा एक perpetual ऐसी statement डाल दे जहां पर तुम दुनिया को सिर्फ दुश्मन की तरह देखते हो तुम जीवन को ही जिद्ध की तरह देखते हो, देखते हो दुनिया बस मेरे से लड़ने आई है, क्यों क्योंकि मैं जब चुन्नू मुन्नू थे अकेले भी हो जाओ, और आप इतने antagonism या इतने जादा चीजों को इतने negatively देखते देखते आप डिप्रेसिव स्टेट में आ जाओ, यह भी हो सकता ना, तो इसकी रूट्स अनेक है, mental health को जिदना दा गहराई से पड़ो कि उतना आदा पता चलेगा कि बहुत complexity है, बहुत complexity ह इसमें research है, जो मैं एक आदमी सामने से देख सकता है, तो सरकार… जिए झाओ करें जल्ड़ो जल्दी इसको करो बनादा नहीं गलाई जल्दी इसका केस को क्लोस करो बिकिज इतने सारे लोग चाहते है कि इसका कांक्लूजन फट्ट निख लेगा है, जो मैं यह बता रहू हुग है, और अगर प्रूफ धूना है, इसका क्रीज से कर दिरफ में के भ hablando और झाल एगर किसी को पकर लेगा और नहीं किया तो भी इंजर्टिस तो टाइंजिस था उसको अब बता रहा हो तो बिता है झõlay जर्ण से उसके हो गारिप अब पध्याना चाहिए बट टाइम ली जर्गारे टुम्ह एक जर्टिसां भाद किस इसको दोगे उसके पेरेंट उसके फैमिलिय उसके इसके फैन और जो इंसान अगर लेट से कुष्स ने कुक अरम किया उसमे पूरी एक फुल लाइप पूरी जिंदिकी जी लिए उसको बचा ही क्या लेकर है शार्व बाट फीर प्ति गजाया प्राइब जी घाएब छे महिना एक साल बहुत समय होता है बिल्कुल बिल्कुल नहीं तो आपकी वो इनेफिशिंसी को दिखाता है सो हमारे सिस्टम में तो ये चीज कॉमन है कि जैसे हमने बात किया था UPSC का भी हमने बात किया था स्टेट एक्जाम्स और ये सारी चीज़े पेपर लीक्स हो जाते हैं अंदर मालूम पढ़ जाता है कि करप्शन बहुत ज़्यादा है और आपने ये स्टैंस रखा कि गवर्मेंट चाहती है कि ये एजन्सी ठीक से काम करें बट अकसर रूट लेवल पर कुछ करप्ट ओफिसर्स अपने फाइदे के लिए ये चीज़ों को नजर अंदास कर देते एक ओनेस तरीके से काम नहीं करते है तो अब क्या ऐसा हम नहीं कह सकते कि इन एजन्सी के साथ भी हो रहा हो सकता है और वो जान बूच के चीज़ों को दबा रहे हैं या स्लोडाउन कर रहे हैं ताकि मामला थंडा हो जाए और फिर आठ दस साल के बाद तो लोगों को वैसे भी नहीं है तो अब जो अलड़ी आठ चुका है गोरफ भाई आपने ये विडियो बनाया आप बात करो इसके बात बात कोई भूखा है और अब मढ गया उसको खाना दोगे तो खाना किसी काम का नहीं तो बोलने का तात पर यह है कि सरकार के उपर भी कोट होता है सरकार के कुछ मुद्धों पर कोट खुल के सामने आता है डारेक जज्जमेंट बलब डारेक्ट उसको अपने संग्यान में लेता है तो एक कोट को इसमें ये होता है इंटरवेन करके आप एक बनाया कि कोई केस अगर आ गई है आप उसको सौध दिन के अंदर एक साल के अंदर दो साल के अंदर कंक्लूड करो यानि कि अगर आपको नहीं मिला तो आप उसको 10 साल, 20 साल, 50 साल, कितने साल अब ये भी हो सकता है कि चार साल में आपको बता रहा हूं मैं आपको गारेंटी से बता रहा हूं उस समय कव अब उसको इन्व़स्टिगेटिंग ओफिसरों अभी तक उनका दो ट्रांसफर भी हो गया होंगा वो दो ट्रंसफर भी होगा हूंगा जितने गोटाले हूए उनकी इन्वस्टिगेटिंग ऑफिसरी बदल गया है अब नेक्स्ट पोस्टिंग की निजार कर रहे हैं गौवर्मेंट शुड में कर रूल कि एक ही तुम्हारे टेन्यूर के अंदर वो होना चाहिए तुम्हारे डिमोशन रेटी है बहले तुम बताओ क्या है वो फैक्ट है या नहीं है वो हुआ है कि नहीं हुआ है वेरी वेरी गुड वीडियो वीडियो